एक बैटरी एमफ है, यहांपर भी E है उर यहांपर भी E ही है अलग नहीं है और I1 एन एटू करएंड दोनों जब है जब गंदेन खुटीड तो एक्टराल रेजिस्टेंच जब इसका रेजिस्टेंच गोंड होगा बैटरी का जो मारे फॉर्मुला होता है कि इच्छ उफ लो में इन सर्केट्स का वो यह होता है यह है I1 E तो E ही है हमें R बुदनों के कॉमन है इंटर्लर अजिस्टेंज एक्स्टेंलर है R1 एक्वेशन फर्स्ट ऐसी इसकी बनेगी फर्स्टन सेकेंड नाव फर्स्ट डिवाइड बै टू एक्वेशन से इसे डिवाइड में जाएगा तो यह उपर नीच आएगा यह वाली वाली जाती है उपर यह वाली जाती है इधर अब इसकी कंडी हाँ पर इसकी क्रॉस मल्टिप्लाय करके यहाँ पर ऐसे आ गया अब I1 की मल्टिप्लाय दोनों में की जब आप क्या करना है हमें वाली चाहिए थी इंटेलर अजिस्टेंस मतलब आर की वाली चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा आर को एक तरफ लाके दन कॉमा देना पड़ेगा जैसे हमें I1-R यहां पर हमें I1-I2-R यहां पर हमें I1-I2 म पास्टेंसमा देना आपD go अब इस आर्स के लिए हम नीचे भीजना पड़ेगा आई टू आटू माइनस आई वन आरवन आई वन माइनस आई टू लेकिन ऐसा हमारा वास इसमें कहीं पर नहीं है ठीक है एक ओप्षन है वो यह वाला है उसमें क्या वैल्यूस्ट है वो सबकी अलग है जैसे कि आई टू हो आई वन होत्ते हैं आई वन आहर यह यह तो दोड़्ु खोरयो आप माइनस से मल्टिप्लाय कर दो से मैं नस से मेल्टिप्लाय गशोत इन द nuanced कि कर दो घ्तिने देख सकते हैं जब ऐसदे बैब को एक चिजह कर दी या फिक हांपर क्ये गरनने है जिसे हैं कॉमन लिया था जब हमने यह वाली एक्वेशन थी यह एक्वेशन बनके आई थी मारी यहाँ पर क्या करना है जिसे कि हम आई टू आर पहले यहीं पर इसको इधर लेके आज़ें तो यह गया अधर इधर क्या बचा इधर बचा आई वन आर वन इसको बेचके उधर आई टू आर्टू को आर की वाली नीचे चले जायाएगा वह वैल्यों आगई पूरी तो कैसे भी कर सकते हो या तो common उसको अलगत तरीके से लगो पहले अपने options में देखके या फिर अगर option में उल्टा आता है तो माइनस की मल्टिप्राय करके ऐसे भी कर सकते हो तो option D एक सेल ऑफ करेंट ऑफ 0.9A फ्लो थो टू ओम रजिस्टर एक सेल है जिसमें करेंट फ्लो हो रहा है आईवन 0.9A जिसका रेजिस्टर है टू ओम एन 0.3A थो 7 रेजिस्टर दूसरा वाला है 0.3A जिसमें जो रेजिस्टेंस है तो वह 7 रेजिस्टेंस ओफ दसेल इस हमें आर की वेल्यू निकाल लिए है फॉर्मला वही है आई इक्वल ई आर प्लस आ इसमें वैल्यूस पूट करेंगों दोनों की जैसे पहले लिखी 0.9 दो एक्वेशन बनेगी एक इसकी बनेगी किसकी बनेगी पहली एक्वेशन बन के फर्स्ट एक्वेशन दूसरे वाले के लिए 0.3 है यह नहीं है और निकालना है और 7 दिया हुआ है अब क्या करना है फॉर्स्ट और सेकिंड को डिवाइट करना है जिडो पॉइंट नाइन अपॉन में 0.3 जब डिवाइट करेंगे यह वाली वैल्यू जाएगी इधर य मुल्टिप्लाइए वागई इसे ए कट पॉइंट से पॉइंट कट 3 टाइमस से यह कट और प्लस 7 और प्लस 2 महाँ पास अब यह बचा है अब इसमें इसकी मुल्टिप्लाइए करके यह यह 0.5 ओम i love emf e is connected with an external resistance are excel a isma emfy axon resistance आर रहे दन potential difference across the cell is V potential difference भी द्याओगा एक चीज़ यह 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 लखना की emf और potential difference इन दोने की value अलग उती जैसे की emf की e रखी जाती है और potential difference की वी रखी जाती है इनको एक माश्माशना दा इंटनरल of the cell value we are so I equal we are plus R to be clear हमारे पास लेकिन V भी है और option में we are value नहीं है वह हमें निकालनी है तो मैं क्या गरेंगे V equal I into R हमारे पास AI भी नहींच्छार में वी इक्वल आइण टु आर वी उपान में आर इक्वल हो गया आई इसकी वेलम यहां पूट करेंगे वी अपॉन में आर ए आर प्लस आर मल्टिप्ला करके दर वी आर प्लस वी आर इक्वल ई-R अपके गंडने वी आर इदर ले लिया ए आर इदर है माइनस वी आर कर दिया क्योंकि आर आर दोन तरफ कॉमन हो चाहिए म आर पास वी आर इक्वल ई- माइनस वी इंटू आर हमें निकालना रहा था इंटर्ल रजिस्टेंस आर को इधर रखके ई- माइनस वी इंटू आर डिवाड़ बाई वी आप्शन सेकें किर्चॉफ्स फर्स्ट लॉव अट जंक्शन इस बेस्ट अन लाव कंजर्वेशन तो लॉट था पहला वाला था जिसमें कि वह लॉव कंजर्वेशन आफ किस एक्वादिं था लॉवकंनुला चार्ज यो गारडिंड ता जो सेकींद वाला था वो था एनजिय कर मालेग सिर्द आप बात कि एकिस्की लॉवकर्श लोग फर्स्ट लॉटी कूं कि ही वो था energy वाले पर, जो first वाला था, वो था law of conservation of charge, जो second वाला था conservation of energy. इसमें क्या करना है, जैसे कि जो current junction पर enter करता है, जैसे यह two, यह two, यह दोनों enter कर रहे हैं, और जो निकल रहा है, उसको minus करना है, यह one निकल रहा है, one point three भी निकल रहा है, three, यहोगे four, minus one, see the electrical circuit shown in the figure, which of the following equation is the correct equation is, जैसे कि आपको figure given है, उसमें हमें बताना है, जो correct equation है, जो options में हैं, वो कौन सी वाली होगी, यह जो है, मतलब विसमें, किर्चॉफ्स law में, यह इस वाले method को आप याद रखना, हमें equation निकलनी है, ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे, A, F, C, B में, अगर A, F, C, B में जाएंगे, यहाँ चलना स्टार्ट होता है, I2 और R2, क्योंकि V equal I into R, I2 और R2 हो गया, लेकिन, जब भी आप I और, जैसे current के साथ ही चलना स्टार्ट करते हैं, जैसे हम, तो हमें के करना स्टार्ट करते हैं, उसका opposite लेना होता है, current के साथ चलेंगे, अगर हम तो, फिर उपर जाएगा, अगर हम A, F, C, ठीक है, I2, R2 हो गया, उपर गए, I1 और R1, लेकिन, यहाँ पर current क्या है, हम इस direction में जा रहे हो, current इस direction जा रहा है, opposite हो गए, तो plus कर दिया, और यहाँ पे, जो हमें, यह है E1, हमें जो E1 और E2 है, इनके sign देखने होते हैं, बड़ा वाला होता है, जैसे यह है, बड़ा plus होता है, छोटा minus होता है, अगर हम ऐसे जा रहे हैं, यह plus है, तो हम minus लेंगे, ठीक है, यह plus हो गया, यह minus हो गया, हमने इसको minus consider कर लिया, हम न 0 होता है, यह होगी first equation, अगर हमें दूसरा देखना है, इन, A, E, D, B में, ठीक, हम यहां से चलते हैं, I2, R2, again, minus I2, R2 हो गया, हम उपर जा रहे हैं, लेकिन हमारे पास जो current दिया हुआ है, I1 और I2 दिया हुआ है, इस वाले circuit में नहीं दिया हुआ, इस circuit में जो current होगा, ज इधर दोन तरफ जा रहा है, I1 नीचे भी आएगा, उपर भी आएगा, तो यहां पर जो current हो हम consider कर लेते हैं, I3, I3 जो है, वो summation है, I1 प्लस I2 का, I3 consider कर लिया, उसके साथ है multiply में R, उसी direction में जा रहे हैं, तो माइनस हो गया, जहना हम नीचे I, नीचे क्या होगा, प्लस E2 लेकिन हम इस equation को खोलेंगे, I2 किसका summation था, I1 प्लस I2 का multiply R प्लस E2, अभी इन दोने equations को हमें रखना है, एक साथ, इन सॉल्फ करना है, जैसे secondary, फर्स्ट उपर से रखेंगे, पहले हम रखेंगे, फर्स्ट equation, नीचे second, अब इस equation को सॉल्ट करने का तरीका होता है, जैसे हाँ नीचे minus है, प्लस हो जाएगा, नीचे minus है, प्लस, इधर plus है, इधर minus, अब जो इन नीचे वाली values के साइन है, वो ये वाले नहीं है, जो मैंने लगाया है, नीचे प्लस लगाया है, यहाँ प्लस, यह माइनस, अब एक्ट्वल साइन के वो यह होंगे, यह मैट्स मूँ होता है, जी है, यह हो गया, minus, I2, R2, और plus, I2, R2, तो यह कट हो गया, इसके जैसे यह नहीं है, तो पर साया, I1, R1, यह वाला साइन आएगा, plus, I2, plus, I2, R, minus, E1, लेकिन, plus, E2, minus, E2 से कट हो गया, 0, ठीक, अब हमारे पस क्या है, equation में देखना है कि, ऐसे equation में नहीं है, equation में आप देखोगे, इसमें option में, आगे या तो E1 है, या E2 है, तो हम इसको आगे करेंगे, अब हमारे पस क्या है equation देखनी है, हमें हमारे यह आई है, minus, E1, plus, I1, R1, plus, I2, plus, I1, multiply में R, लेकिन हमारे जो option में हैं, वो यह भी नहीं है, क्योंकि हमारे पास E1 की option है, यह option तो गया, यह भी गया, यह वाला option तब हो सकता है, जब हम इसमें multiply कर दे, minus की, बाहर minus की multiply कर दी, तो यह हो गया, plus में E1, minus, minus, plus हो गया, plus, minus, minus, तो यह वाला जो फॉर्म, यह एकेशन आई है, हो सेम आगई, E1, E1, plus, यह पीशे लिख दिया, I1, plus R1, और यह सेम, तो option A, जब 2 Ohm था, तो इतना करेंट था, 5 Ohm है, तो इतना करेंट हो गया, then the internal resistance of the cell is, internal resistance निकान ला है, so I equal E upon R plus R, पहले बाले का I 0.5, R निकान ला है, R दिया हुआ है, फस्त इक्वेशन यह होगी, सैकिंड होगी, 0.25E, R plus 5, इन दोनको डिवाइट करके, यह होगा, E, R plus 2, E, R plus 5, E से E कट हो गया, अब 0.5, 0.25, R plus 5, अब उन में R plus 2, दो पॉइंट यहां लगा दिया, एक इधर कट हो गया, so 1 time, 2 times, अब क्या बचा था, इधर बचा 2 equal R plus 5, अब उन में R plus 2, इसकी मल्टिप्लाइस में करें, 2 और माइनस 1, 7R, 1, so R की वल्ली कितना ही, 1 ohm, पोटेंशल डिफ्रेंस, across the terminal of a battery is 50V, when 11A current is drawn, यहां पर जो दिया हुआ है 50V, वो EMF नहीं है, वो potential difference है, मतलब वो V है, और जो current है उसमें उस time पर हो है 11A, यह condition, and 60V when 1A current is drawn, 60V, जब current 1A drawn हो रहा है, the EMF and the internal resistance of the battery are, EMF मतलब E निकालना है, और जो इंटलने रजिस्टेंस से वो निकालना है, V equal E minus I into R, यह formula रखना, V की value पुट करेंगे, तो यह क्रिशन मनेगी, 50 E equal, E minus, यह 11 into R, first equation, दूसरी 60, दो एक्रेशन मनेगी, sin opposite, यह plus में आतो यह minus, minus और यह plus, यह से एक कट, 50 minus 60, minus 10, minus 11, plus 1R, minus 10R, minus से minus कट, सो R की value तो आ गई 1 Ohm, हमार पास एक निकल गई, E की भी निकालने हो हमें, किसी एक में पुट कर देंगे, यह से 50 E equal, E minus 11 into 1, 61 V और R हो गया 1,